प्रदेश भर में बंदरों का आतंक थमने का नाम नहीं ले रहा है। आए दिन बंदरों के द्वारा लोगों को चोटिल करने से लेकर कई चीजों का नुकसान करने की सूचना मिलती रहती है, जिससे आम जनता को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, जिसको देखते हुए वन विभाग ने अब बंदरों से निजात पाने के लिए कमर कस ली है। बता दें कि वन विभाग ने बंदरों के आतंक से छुटकारा दिलाने के लिए मथुरा से टीम बुलाई है, जो पिछले 10 दिनों से बंदर पकड़ने का काम कर रही है। इसके साथ ही इस टीम ने अब तक 100 से ज्यादा बंदर पकड़कर जंगल में छोड़ दिए हैं। वहीं डीएफओ ने बताया कि यहां से पकड़े गए कुछ बंदरों को वन विभाग रेंज Haridwar भेजने का काम किया जाएगा, जिससे उनकी नसबंदी की जा सके।
DEHRADUN जनपद में अगर हम शहरी क्षेत्रों की बात कर लेते हैं तो जगह जगह से बंदरों के आतंक की जो घटनाएं हैं सामने आती रहती हैं और लोग भी जो है फ़ोन के माध्यम से या पत्रों के माध्यम से हमें जो है बंदर से निजात दिलाने के लिए चिट्ठी लिखते रहते हैं। और इसमें बताना चाहूँगा कि डेफिनेटली प्रॉब्लम तो शहर में काफ़ी है बंदरों को लेकर, खासकर बच्चों पे अटैक बंदर कर रहा है, इसकी घटनाएं इस तरह की पुष्टि होके आ रही है या लेडीज़ पे अटैक कर रहा है बंदर। तो इसमें बताना चाहूँगा कि हम लोग तो अपना डिपार्टमेंटली भी पिंजरे जैसे लगाते हैं, जहाँ पे भी ज़्यादा प्रॉब्लम्स आती हैं वहाँ पे पिंजरा हम लगा के बंदरों को कैप्चर करके दुरुस्त जंगलों में छोड़ते हैं। इसके साथ साथ हम थोड़ा सा एक जो स्पेशलाइज्ड टीम्स हैं, मथुरा से बंदर पकड़ने वाले आते हैं, तो हम लोग उनको भी बुला के जो है उनकी हेल्प से भी बंदरों को पकड़ने का अभियान लगातार चलाते रहते हैं पूरे साल में। और अभी भी हम लोगों ने एक टीम जो है मौजूदा, उसमें अगर बात करें तो एक टीम हमारे पास यहाँ पे आ गई है, इसमें पाँच से छः लोगों का एक ग्रुप है और बेसिकली आशा रोडी और जो शिमला बाईपास वाले एरियाज़ हैं जहाँ पे काफ़ी प्रॉब्लम्स थी, वहाँ पे भी फ़िलहाल अभियान हमारा चल रहा है। दो तीन दिन हमने वहाँ पे अभियान चलाया और लगभग हमने सौ बंदर वहाँ से दो तीन दिन में पकड़े हैं, जो कि हम लोगों ने नियर बाय जो हमारे जंगल एरियाज़ हैं वहाँ पे छोड़ा है बंदरों को।
वहीं डीएफओ राजीव धीमान ने बताया कि बंदरों के आतंक की शिकायत काफी दिनों से मिल रही थी, जिसके चलते वन विभाग ने अभियान चलाया है। जब तक शहर के सभी बंदरों को वन विभाग नहीं पकड़ लेता है, तब तक अभियान जारी रहेगा। पंजाब केसरी टीवी के लिए DEHRADUN से कुलदीप रावत की रिपोर्ट।